Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number 1 study channel wifistudy पर, जो कि पार्ट है Unacademy का। DFCCIL executive exam के लिए कल सभी लोगों को कल के एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से। आ जाइए फटाफट से इस पार्ट 2 में, फाइनल टेस्ट में आज कुछ और क्वेश्चंस करते हैं। I hope आप सबको मेरी वॉइस आ रही होगी क्लियरली और मैं दिखाई भी दे रहा हूँगा। फटाफट से बताइए कि क्या सब लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? नमस्कार है, स्वागत है आप सबका। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि 2 अक्टूबर से 2 अक्टूबर 2021 से आप लोगों का एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है electrical मशीन्स का। ओके, सो ये ध्यान रखें आप, electrical मशीन्स का 2 अक्टूबर से बैच स्टार्ट हो रहा है, 2 अक्टूबर से, ठीक है। सो 2 अक्टूबर से electrical मशीन्स का एक बैच स्टार्ट हो रहा है, ध्यान रखिए, ठीक है। 2 अक्टूबर से electrical मशीन्स का एक बैच स्टार्ट हो रहा है, 2 अक्टूबर 2 अक्टूबर 2 अक्टूबर सुबह 11 बजे, सुबह 11 बजे, कितने बजे? सुबह 11 बजे। डेली 1.5 घंटे क्लास होगी, MCQs के साथ होगी। डेली 1.5 घंटे क्लास होगी, डेली 1.5 घंटे क्लास होगी और 2 MCQs के साथ होगी 2 अक्टूबर को सुबह 11 बजे, ठीक है। चलिए, और ये एक नया बैच है जिसमें आपको नॉन टेक्निकल, टेक्निकल सब कुछ मिलेगा। You will get non technical also, ठीक है। तो SSC JE and state AE exams का सब्सक्रिप्शन परचेज कर लीजिए। ओके जी, बस आपको सब्सक्रिप्शन परचेज कैसे करना है, तो यहाँ पर आपको ये अमाउंट दिख रहा होगा। एक साल के सब्सक्रिप्शन पर आपको 900 रुपये का डिस्काउंट है और 2 साल के सब्सक्रिप्शन पर आपको 1080 रुपये का डिस्काउंट है, 9720 रुपये का है। यूज़ करना है कोड ASHISH10। क्या करना है? कोड ASHISH10 code का इस्तेमाल करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। SSC JE and state AE exams के अंदर जो क्लासेस चल रही हैं इस कैटेगरी में, वो आप देख सकते हैं। रीजनिंग की क्लास चल रही है, जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग सिविल की क्लास चल रही है, electrical की क्लास भी चल रही है, क्रैश कोर्स भी चल रहा है, सभी क्लासेस चल रही हैं। बेसिक electrical engineering 2 क्लास और बची है, 2 classes are remaining, 2 classes are remaining, ठीक है। बेसिक electrical जो है वो फिनिश हो गया, जिसमें मैंने EMFT भी पढ़ाया है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एंड मैग्नेटोस्टैटिक, जो कि हर एक एग्जामिनेशन में आता है।
ठीक है। तो इसकी क्लास 2 घंटे रेगुलर चल रही थी। अब आपकी जो 1.5 घंटे इलेक्ट्रिकल मशीन की ये क्लास 1.5 घंटे की होगी जो कि रेगुलर चलेगी। ये आप देख लीजिए, आपकी प्रोफाइल है, सभी लोग इस प्रोफाइल को फॉलो कर लीजिए और सारी स्पेशल क्लासेस देखने के लिए ASHISH10 code का इस्तेमाल कीजिए। This is your free unlock code to visit all the special classes. सारी की सारी स्पेशल क्लासेस देखने के लिए आप इस फ्री अनलॉक कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। बेसिक electrical engineering का कोर्स कुछ इस प्रकार से है। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आज का ये रहा, आंसर कीजिए भाई। पहला क्वेश्चन आज का आपकी स्क्रीन पर ये रहा, सॉल्व कीजिए भाई, आंसर कीजिए भाई, जल्दी जल्दी आंसर बताइए भाई, बताइए क्या आंसर है इसका। आंसर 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 बताओ भाई, answer. Which of the following error is moving iron type instruments can be removed by connecting a capacitor of suitable value in parallel with a swamp resistance of a instrument? बताइएगा। आवाज आ रही है ना? आवाज आ रही है? Which of the following error is moving iron type can be removed by connecting a capacitor of suitable value in parallel with a swamp resistance? Connecting a capacitor, देखो बहुत अच्छा इन्होंने हिंट दे दिया कि हमें कैपेसिटर कनेक्ट करना है of suitable value in parallel with the swamp resistance of the instrument. So error due to error with DC work only, error with AC work only, error due to hysteresis और error due to stray fields. Frequency error remove किया जाता है। बफर हो रहा है? Good evening. Buffer हो रहा है क्या?
So error due to frequency, so its correct answer is B. B, stray field नहीं, बी आंसर सही है। Error due to stray work, error due to AC work only. AC work से ही आपका फ्रीक्वेंसी रिलेट करेगा ना, मतलब फ्रीक्वेंसी एरर को रिमूव किया जा रहा है यहाँ पर, हम ऐसा कह सकते हैं फ्रीक्वेंसी एरर को रिमूव किया जा रहा है, फ्रीक्वेंसी एरर को रिमूव किया जा रहा है, एरर ड्यू टू फ्रीक्वेंसी। तो हम टाइम कांस्टेंट जो है वो बराबर कर देते हैं, है ना। तो ये है आपका correct answer, B answer is right, B answer is right. Clear हो गया, error with AC work only. अगला सवाल, which of the following is an example of integrating type measuring instrument? Ampere hour meter, frequency meter, storage oscilloscope और PMMC। बताइए, करेक्ट आंसर दीजिए भाई। हाँ चलिए, वेरी गुड। ज्ञानेंद्र कह रहे हैं नो सर, क्या नो सर? देखिए, which of the following is an example of integrating type? Ampere hour meter is very very good, A answer is right. Ampere hour meter is an example of integrating type instrument, very good. Next, अगला सवाल है, if the control spring of PMMC type instruments are purposely made of large moment of inertia, then it can be used as. If the control spring of PMMC type instruments are purposely made of large moment of inertia, then it can be used as flux meter, pivoted type galvanometer, AC dynamometer और बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर। बताइएगा, अगले सवाल का सही जवाब दीजिएगा। If the control spring of PMMC type instrument are purposely made of large moment of inertia, then it can be used as a. If the control spring of PMMC type instrument are purposely made of large moment of inertia, then it can be used as a ballistic galvanometer is the right answer. Ballistic galvanometer. अगर कंट्रोल स्प्रिंग लार्ज मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बनाई जा रही हैं। तो अगर आप ज़्यादा डिफ्लेक्टिंग कंट्रोलिंग टॉर्क ज़्यादा आप लगाओगे, कंट्रोलिंग टॉर्क बढ़ा रहे हो, चूंकि TC is equals to K theta, आप उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ा रहे हो तो आप कंट्रोलिंग टॉर्क बढ़ा रहे हो, तो फ्लक्स मीटर की तरह यूज़ नहीं किया जा सकता, ठीक है। डायनामोमीटर की तरह तो वैसे भी हम इसको यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि वो एसी में भी यूज़ किया जाता है, वो ट्रांसफ़र टाइप के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। पिवोटेड टाइप गैल्वेनोमीटर भी नहीं है, बैलिस्टिक गैल्वेनोमीटर की तरह उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। So its correct answer is D. Next, which of the following characteristics is true for the materials of spring used for spring control action in indicating instruments? They are magnetic in nature, they are not subject to much fatigue, they have high temperature resistance, they have high temperature coefficient. Which of the following is true for the material of spring used for spring control indicating instrument? Which of the following characteristics is true for the materials of springs used for spring control in indicating instruments? सभी लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए एक बार। सभी लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए एक बार। इसका सही जवाब है बी। देखिए, material of spring used for spring control, ठीक है, इनमें से कौन सी कैरेक्टरिस्टिक सत्य है कि मैग्नेटिक इन नेचर होती है स्प्रिंग मटेरियल? नहीं। हाई टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। हाई टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है? बिल्कुल भी नहीं। और सी और डी ऑप्शन में दोनों एक जैसा हो गया है। हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस कोफिशिएंट होता है, यहां पर रेजिस्टेंस मिसिंग है। हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस कोफिशिएंट होता है, हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस होता है? बिल्कुल भी नहीं। अगर ऐसा होता तो हम यूज ही क्यों करते। सो बेहतर ऑप्शन जो है they are not subjected to much fatigue, so वो सही जवाब होगा। स्प्रिंग को इसलिए यूज किया जाता है क्योंकि वो बहुत ज्यादा फटीग में रिस्पॉन्ड नहीं करती, उस पर असर नहीं पड़ता। So correct option is B. Which of the following statement for ammeter is true when compared to voltmeter? Ammeter के लिए इनमें से क्या सही है जब उसको वोल्ट मीटर से कंपेयर करेंगे तो? अमीटर के लिए इनमें से क्या सही है जब उसको वोल्ट मीटर से कंपेयर करेंगे तो? बताओ क्या सही है इसमें?
अमीटर के लिए इनमें से क्या सही है जब वोल्ट मीटर से कंपेयर करेंगे तो? Yes, B is right. The resistance is low in ammeter, this is right. Ammeter के लिए इनमें से बी ऑप्शन सही है। It is connected in parallel with the load, no. Resistance जो होता है वो अमीटर में लो होता है, आइडियल रेजिस्टेंस इंफिनिटी नहीं होता है और हायर सीरीज रेजिस्टेंस नहीं कनेक्ट करते हैं हम। इसमें पैरेलल में रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं लो वैल्यू का, पैरेलल में रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं लो वैल्यू का अमीटर में, तो बी ऑप्शन इसका सही जवाब है। Which of the following is the disadvantage of PMMC instrument? PMMC instrument का इनमें से डिसएडवांटेज क्या है? PMMC instrument का इनमें से डिसएडवांटेज क्या है? Following disadvantage of PMMC instrument: low losses due to hysteresis, ये तो एडवांटेज है। High torque to weight ratio advantage है। यूनिफॉर्मली डिवाइडेड स्केल गलत है, ये नहीं होता ऐसा, ये गलत ऑप्शन ही गलत है ये। C is the right answer. The PMMC is very delicate instrument. Delicate का मतलब ये है कि बहुत ही नाजुक उपकरण है, बहुत ही नाजुक, बहुत नाजुक उपकरण है भाई, बहुत नाजुक उपकरण है। Okay, so correct option is what? C. Very good. तो डिसएडवांटेज थोड़ी है, दिया तो रॉन्ग है, लेकिन क्या वो डिसएडवांटेज है? जब स्टेटमेंट ही गलत दे दिया तो वो डिसएडवांटेज तो हुआ नहीं, वो तो स्टेटमेंट ही गलत बोल रहा है। That is not the disadvantage of PMMC ना। इनकरेक्ट क्यों होना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। इनकरेक्ट होता तब डी सही होता, लेकिन उस केस में सी भी सही होता। फिर इनकरेक्ट अगर बोला होता तो गलत होता ना। चलिए, सी आंसर is right. बताइए, which among the following category of rotary motion is incorrect? इनमें से कौन सा रोटरी मोशन के लिए इनकरेक्ट है? इनमें से कौन सा रोटरी मोशन के लिए इनकरेक्ट है?
इनमें से कौन सा रोटरी मोशन के लिए इनकरेक्ट है? इसका सही जवाब हो जाएगा one coil each on stator on rotor, one coil each on stator and on rotor. एक कॉइल स्टेटर रोटर दोनों में यूज करते हैं। इसने इनकरेक्ट पूछा है ना, तो गलत है। इसने इनकरेक्ट पूछा है तो गलत है। इसने इनकरेक्ट पूछा है तो ये गलत है। Machine will permanent magnet, machines with permanent magnet, ये भी गलत है, इनकरेक्ट पूछ रहा है। Machines with no rotor coil but with permanent permeance variation, ये भी होता है तो ये भी गलत है। Switched current in rotor coils, ये सही है। This is the incorrect, this is incorrect. Switched current in rotor coils जो है वो यहाँ पर इनकरेक्ट है। स्विच्ड करंट का इस्तेमाल थोड़ी करते हैं, करंट तो परमानेंटली फ्लो करता रहता है, करंट तो परमानेंटली फ्लो करता रहता है, तो स्विच करंट का इस्तेमाल तो करते नहीं है। So C answer is right. Which of the following is not essential part of a simple loop generator? इनमें से कौन सा सिंपल लूप जनरेटर के लिए एसेंशियल पार्ट नहीं है? इनमें से कौन सा सिंपल लूप जनरेटर के लिए एसेंशियल पार्ट नहीं है? Not essential part. देखो भाई, चलिए पहली बात, मेरे फ्री लेक्चर Unacademy पर आते हैं सुबह 11 बजे, काजल भारती। आज सुबह 12 बजे स्पेशल क्लास हुई थी। जनरेटर बोला है तो पोल कॉइल्स का होना जरूरी है, कम्यूटेटर का होना जरूरी है, आर्मेचर वाइंडिंग का होना जरूरी है, थर्मल शील्ड का होना जरूरी नहीं है। थर्मल शील्ड का होना जरूरी नहीं है क्योंकि वेंटिलेशन वैसे भी रहता है तो मशीन ऑटोमेटिकली ठंडी हो जाती है, छोटी छोटी जो मशीन्स होती हैं वो ठंडी हो जाती है। मेरी प्रोफाइल विजिट कीजिए Kajal Bharti ji, you will get all the answers. Dash may be variously defined as the periphery of the armature divided by the number of poles of the generator, that is the distance between the two adjacent poles. Correct answer बताइएगा इसका।
Correct answer बताइएगा इसका भाई। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है मिस्टर ज्ञानेंद्र, इसका आंसर करो। Dash may be variously defined as the periphery of the armature divided by the number of poles of the generator, that is the distance between the two adjacent poles. Yes, correct. Pole pitch. Pole pitch is the right answer. Very good. YouTube पर सिर्फ एक लेक्चर होता है शाम को 6 बजे। YouTube पर एक लेक्चर होता है शाम को 6 बजे, 6 PM पर। Unacademy plus subscription पर 2 लेक्चर्स होते हैं। अनअकैडमी प्लस पर 2 लेक्चर्स होते हैं, शाम को 4 बजे और रात में 10 बजे। स्पेशल सेशन एक होता है बस, स्पेशल सेशन एक होता है सुबह 11 बजे एक होता है। यूट्यूब पर सिर्फ एक लेक्चर होता है। किसी को कोई दिक्कत नहीं है ना? फिर से एक बार मैं डिफाइन कर देना चाहता हूँ कि पोल पिच को हम डिफाइन करते हैं distance between the two adjacent poles. उन्होंने ये बोलकर बहुत आसान कर दिया, distance between the two adjacent pole बोलकर बहुत आसान कर दिया इस सवाल को। यहाँ पर ये आपकी आर्मेचर पेरीफेरी हो गई। सो इस आर्मेचर पेरीफेरी में यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये पोल पिच कहलाती है, एक पोल पिच कहलाती है, YP कहलाती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा क्या? सी। बोलकर उन्होंने आसान कर दिया, C is the right answer. Identify the correct statement for a generator when compare to a motor. Generator के रिस्पेक्ट में आपको मोटर से जब कंपेयर किया जा रहा है तो क्या कथन सही है? हाँ जी, 10 बजे वाली प्लस क्लास होती है। रोहित कुमार शर्मा, dfccil का पेपर खत्म हो जाने दो, 2 अक्टूबर से 1 अक्टूबर से कुछ ना कुछ नया लेके आ रहे हैं, ठीक है। 10 बजे वाली क्लास प्लस क्लास होती है काजल भारती जी, 10 बजे वाली क्लास प्लस क्लास होती है। और बताइए इनमें से जनरेटर के लिए क्या सही है जब हम मोटर से कंपेयर करते हैं तो? देखिए करेक्ट आंसर is wording नहीं है, ये वर्किंग है। वर्किंग प्रिंसिपल, वर्किंग प्रिंसिपल जो है उस is based on electromagnetic induction, ठीक है ना। This is the correct statement. Electric generator follows Fleming's left hand rule, ये गलत है, ये मोटर फॉलो करता है, मोटर फॉलो करता है Fleming's left hand rule. In generator current is supplied to In generator current is supplied to armature winding. Generator में करंट जो है वो आर्मेचर वाइंडिंग में सप्लाई की जाती है। नहीं, ये भी मोटर में किया जाता है, ये भी मोटर में किया जाता है। The machine converts electrical energy to mechanical energy, ये भी मोटर में होता है। जनरेटर के लिए वर्किंग प्रिंसिपल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर बेस्ड है, ये सही है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर बेस्ड है, ये भी सही, यही सही है। So D answer is right. अगला सवाल, which among the following serves two purposes? They support the exciting coils, they support the exciting coils or field coils, they spread out the flux in the air gap and also reduce the reluctance of the magnetic path. बताओ कौन है जो ये दोनों फॉलो करता है? बताइए, बताइए कौन है जो ये दोनों काम करता है? ये काम भी करता है और ये काम भी करता है। बताओ। योक, योक एक्साइटिंग कॉइल को सपोर्ट करता है, योक एक्साइटिंग कॉइल को सपोर्ट करता है। योक, ये मशीन का योक है, एक्साइटिंग कॉइल को सपोर्ट करता है ये। अक्षता पॉल भी कह रही हैं योक, निशी भी कह रही हैं योक, श्वेता भारती भी योक कह रहे हैं। अच्छा, पता नहीं था हमें तो यार कि तुम लोग इतने ज़्यादा विद्वान हो गए हो मशीन में। सोच रहा हूँ कि मशीन के जो जगत ज्ञाता हैं उनको नॉलेज की ज़रूरत है आपसे। जगत ज्ञाता जो है मशीन के, उनको ज़रूरत है आपसे कि वो नॉलेज लें आपसे आके। पोल योक का काम होता है कि वो पोल एक्साइटिंग कॉइल को सपोर्ट करें, ठीक है। तो पोल शू तो फिर यही है, फिर पोल शू बैठेंगे कहेंगे कि ले आओ भाई हमको कुछ और काम करने दो। तब जो ये पोल शू हैं, ये पोल शू फिर ये कहेंगे कि ले आओ भाई हमको कुछ और काम करने दो, ले आओ हल्दी हल्दी कूटें जरा, हल्दी मसाला मसाला वसाला बनाएं, हमारा काम तो योग कर रहा है, हमारा काम तो योग कर रहा है, ले आओ हल्दी मसाला हम बनाए भाई, यही काम रह गया हमको तो ज़िंदगी में, बाकी तो कोई काम है नहीं। Pole shoe is the right answer, pole shoe is the right answer, correct answer is A. Next, अगला क्वेश्चन। गजब की तैयारी है आप लोगों की।
A 220 volt DC machine has an armature resistance of 1 ohm. If the full load armature current is 10 ampere, find the induced EMF when the machine acts as generator and as motor. Assume DC machine to be shunt connected. In each case it is considered negligible. क्या negligible consider करें? करो। 220 प्लस IARA 230 volt हो जाएगा जनरेटेड वोल्टेज। बैक EMF हो जाएगा 220 माइनस IARA, 210 volt हो जाएगा बैक EMF। तो 230 एंड 210 ये आ जाएगा पहले केस में और ये आ जाएगा मोटर के केस में। So correct answer is C, correct answer is C. Next, अगला सवाल, What may be defined as the distance between the second conductor of one coil and the first conductor of next coil which are connected together at the front commutator end of the armature. यही आपको पूरा as it is मेरे नोट्स में लिखा हुआ है और यही सवाल Power Grid Corporation of India Limited में सदर्न रीजन में पूछा गया है। PGCIL SR2 paper जो है वो 2021 में अभी अगस्त में या सितंबर में हुआ है, पता नहीं कब हुआ है, एग्जैक्टली याद नहीं है। PGCIL SR2 में पूछा गया है same question as it is मेरे नोट्स में लिखा हुआ है। बताइए सही जवाब।
इसको मैं हटा देता हूं क्योंकि इसका कोई काम नहीं है अभी। बताओ, front pitch is the right answer. देखो यहां से यहां तक ये होता है बैक पिच, यहां से यहां तक ये होता है फ्रंट पिच, और ये होता है रिजल्टेंट पिच YR। तो सवाल में पूछा गया है between the second conductor of one coil, ये सेकंड कंडक्टर है, यही है सेकंड कंडक्टर जो यहां से यहां तक देख रहे हो, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा जो देख रहे हो यही सेकंड कंडक्टर है। दूसरे पेन से बना देता हूं, यही आपका सेकंड कंडक्टर है। तो ये सेकंड कंडक्टर हो गया of one coil and the first conductor of the next successive coil, next successive coil का फर्स्ट कंडक्टर, सॉरी ये आपका फर्स्ट हो गया, first conductor of next successive coil and this is the second conductor. तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है ये फ्रंट पिच हो जाती है। क्या हो जाती है? फ्रंट पिच हो जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फ्रंट पिच हो जाएगा। B option is right. आई बात समझ में? नहीं आई? अरे देखो ये पहली कॉइल थी ना, ये वाली कॉइल पहली कॉइल थी, ये वाली जो कॉइल थी, ये वाली, ये येलो कलर से जो बनी हुई है, ये पहली कॉइल थी। अब पहली कॉइल का जो लास्ट वाला सेकंड कंडक्टर है, ये वाला, this one is the second conductor, this one is the second conductor and this one is the first conductor. तो फर्स्ट नेक्स्ट सक्सेसिव कॉइल का फर्स्ट कंडक्टर और पहली कॉइल का लास्ट कंडक्टर, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस को फ्रंट पिच बोलते हैं। समझ में आ गया ना? यही बताया हुआ था मैंने। Correct option is B. Next, अगला, which loss in a DC generator is about 30 to 40% of full load losses? Full load loss का 30 से 40% लॉस डीसी जनरेटर में कौन सा होता है, बताइएगा।
30 से 40% फुल लोड का लॉस कौन सा होता है? बताओ भाई कौन सा होता है? देखो पूरे लॉसेस का 30 से 40% लॉसेस आर्मेचर कॉपर लॉसेस होते हैं, because armature current जो होता है वो ह्यूज अमाउंट का होता है, ह्यूज होता है, ज़्यादा होता है, है ना। सो IA square RA losses जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं, हाई होते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अपने आयरन लॉसेस को कम रखिए ताकि मैक्सिमम एफिशिएंसी के लिए जब डिज़ाइन किया जा रहा हो तो हम अपने आयरन लॉसेस को कम कर सकें, इसीलिए कहा जाता है। So armature copper losses is the correct answer. Correct answer is D. Next, which of the following point regarding normal over and under excitation on a synchronous motor is true? बताइएगा, बताइए। Which of the following is point regarding the normal over and under excitation is true? इसमें से कौन सा पॉइंट ट्रू है? चलो कुछ लोगों ने सही जवाब दिया है, D is the right answer. देखिए we curve के हिसाब से अगर हम जाएंगे तो ये we curve हो गया। अब लोड बढ़ने, पहला ऑप्शन देखो, as load on the motor decreases, जैसे जैसे लोड मोटर में घटेगा आर्मेचर करंट इंक्रीज क्यों होगा भाई, ये बात बता दो। जब लोड घटेगा तो डिमांड भी कम हो जाएगी ना, आर्मेचर करंट की डिमांड भी कम हो जाएगी। सिंक्रोनस मोटर अननेसेसरी डिमांड क्यों करेगा?
दूसरा देखिए, power factor tends to approach unity, increase in load for normal excited motor. Normal excited motor में अगर आप लोड बढ़ाओगे तो पावर फैक्टर यूनिटी क्यों होगा भाई? पावर फैक्टर घटेगा उस केस में, पावर फैक्टर तो घटेगा उस केस में। Power factor tends to not to approach to unity, decreases with increase in load for normal excited motors. तीसरा ऑप्शन देखिए, with normal excitation when load is decreased, change in the armature current is greater than in the power factor. Normal excitation के केस में जब लोड को घटाया जाएगा तो आर्मेचर करंट जो होगा, जो आर्मेचर करंट में जो चेंज होगा वो पावर फैक्टर से ज्यादा बड़ा होगा, ग्रेटर देन होगा। ये भी गलत है। लोड को घटाया जाएगा तो आईए घटेगा, आईए घटेगा। Both with under and over excitation. Under excitation का केस ये रहा और ओवर एक्साइटेशन का केस ये रहा। दोनों ही केसेस में पावर फैक्टर का जो चेंज है वो आईए के साथ than in IA with increase in load, दोनों पावर फैक्टर भी चेंज हो रहा है और आपका आर्मेचर करंट भी चेंज हो रहा है, यानी कि इधर भी आर्मेचर करंट बढ़ रहा है और इधर भी आर्मेचर करंट बढ़ रहा है, दोनों ही केसेस में आर्मेचर करंट बढ़ रहा है। सो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा।
ঠিক হোক, এখানে কালি মিষ্টি তো।
D answer is right. Next, अगला सवाल। क्लियर हो गया भाई सबको? क्लियर हो गया? बोलो बोलो रे बाबा बोलो जल्दी जल्दी। A DC series motor takes 30 ampere at 220 volt and runs at 80 RPM. If the armature and field resistances are 0.3 ohm and 0.2 ohm respectively and the iron and friction losses are 0.3 kilowatt, what will be the output of the motor? Plus class, special class और YouTube class के चक्कर में माइक नहीं ठीक हो पा रहा है। एक मुझे ग्रुप में अभी टैग करना है, माइक ठीक करवाना है, बोर्ड में क्लास लेना बेहतर है। वैसे बैठ के क्लास लेने में मज़ा नहीं आता। अब मेरा बेसिक electrical का प्लस कोर्स ख़त्म हो तो मैं 2 अक्टूबर से बोर्ड पे क्लास लूँगा।
अच्छा, 2 अक्टूबर से मैं सभी लोगों से पूछना चाहूँगा, थोड़ा सा 2 मिनट का ब्रेक ले लेते हैं। Break for 2 minutes, okay, take a break, break for 2 minutes. आज मेरी सांस भी फूल रही है, पता नहीं क्यों, ठीक है, क्योंकि मुझे लग रहा है मुझे प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही। So break for 2 minutes. Now I am asking that from the 2nd of October, not from the 1st of October, but from the 2nd of October, what you want to study in the YouTube. आप स्टडी क्या करना चाहते हैं YouTube में, कौन सी क्लासेस शुरू करना चाहते हैं YouTube में, क्या पढ़ना चाहते हैं फ्रॉम the 2nd of October, ठीक है। तो क्या पढ़ना चाहते हैं YouTube में, बताइए। आप YouTube में क्या पढ़ना चाहते हैं 2nd of October से, बताओ भाई। आज क्लास आपकी 7:20-25 तक चलेगी, 7:20 या 25 मिनट तक। मैंने पहले ही बता रखा था कल कि क्लास जो है वो 7:20 या 25 मिनट तक चलेगी। वैसे ये इंडिकेशन आपको नहीं था, ये इंडिकेशन चाय बनाने के लिए था। <laughs> मशीन, पावर सिस्टम, इलेक्ट्रॉनिक्स। चलो, एक है, पहला ऑप्शन है थ्योरी। सबसे पहले पहला ऑप्शन है थ्योरी और दूसरा ऑप्शन है एमसीक्यूज। पहले तो इसमें बताइए क्या करना चाहेंगे। पहला ऑप्शन है थ्योरी, दूसरा ऑप्शन है एमसीक्यूज। तो पहले ये क्लियर करो कि थ्योरी पढ़ोगे या एमसीक्यूज बेस्ड स्टडी करोगे, पहले ये क्लियर करो। पहले ये क्लियर करो कि थ्योरी करोगे या एमसीक्यूज बेस्ड स्टडी करोगे। Topic chapter revision, okay, both. बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि पेपर एनालिसिस कह रही हैं, शिवांगी उदाले भी कह रहे हैं paper analysis, chapter wise revision, power system, power system, power system, power system, power system, power system. So power system start कर दिया जाए, पावर सिस्टम स्टार्ट कर दिया जाए। ज्यादातर लोग कह रहे हैं एमसीक्यूज।
चलिए पावर सिस्टम के लिए रेडी हैं? सुनिएगा ध्यान से। अब मैंने भी कुछ बढ़िया ही सोचा है। Chapter wise revision, chapter wise revision of power system, chapter wise revision of power system with MCQs, with MCQs, chapter wise revision of power system with MCQs। ये आपका रहेगा 2 अक्टूबर से, 2 अक्टूबर से। कहां पर रहेगा? यूट्यूब पर रहेगा, यूट्यूब पर रहेगा। चलिए सेकंड आपके लिए क्या शुरुआत की जा रही है, पेपर एनालिसिस। जो भी आपको पेपर एनालिसिस करनी है, जो भी आपको पेपर एनालिसिस करनी है, let's do it on special session, let's do it on special session. जो भी पेपर एनालिसिस करनी है, let's do it on special session, let's do it on special session, let's do it on special session. Paper analysis अगर करना है तो let's do it on special session. Okay okay. Now in the plus classes, in the plus classes I am going to start the electrical machine, I am going to start the electrical machine with detailed explanation, detailed explanation, detailed explanation, detailed explanation, electrical machine detailed explanation के साथ 2 अक्टूबर से, 2 ऑफ अक्टूबर। क्लियर है? ओके, अभी क्लियर है सबको? ये रहेगा मेरा प्लान। 1 तारीख 2 तारीख से chapter wise revision of power system with MCQs, 2 October से यूट्यूब पे paper analysis on special session, 2 October से स्पेशल सेशन में, और 3 और 3 तीसरा है प्लस क्लासेस electrical मशीन्स की डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ 2 अक्टूबर से। डन डन, एक बार थम्स अप कर दीजिए, डन। ओ बंगाल वासियों, उत्तर प्रदेश, झारखंड, तेलंगाना, पूरे भारत में जहां से भी आप क्लास देख रहे हैं, बोलो भाई, electrical machine detailed explanation के साथ 2 अक्टूबर से। जबरदस्त प्लान है ना, जबरदस्त प्लान। सो कौन कौन प्लस सब्सक्रिप्शन में आ रहा है लाइव? प्लस सब्सक्रिप्शन में कौन कौन लाइव आ रहा है जो अभी तक नहीं था? प्लस सब्सक्रिप्शन में कौन कौन लाइव आ रहा है जो अभी तक नहीं था?
प्लस सब्सक्रिप्शन में कौन कौन लाइव आ रहा है जो अभी तक नहीं था? चलो भाई ठीक है, यही करते हैं। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं क्या है। इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं क्या है। इस क्वेश्चन का आंसर है 5.85 किलोवाट। इस क्वेश्चन का आंसर है 5.85 किलोवाट। चलिए, तो DC series motor takes 30 ampere at 220 volt and runs at 80 RPM. If the armature and field resistances are this and this respectively, iron losses are this respectively, output देखो P output is equals to P input, P input minus all the losses. तो P input है 30 into 220, this is your P input minus losses. अब देखिएगा DC series है तो आपका जो करंट फ्लो करेगा यही करंट आपका फील्ड रेजिस्टेंस में होगा और आर्मेचर रेजिस्टेंस में होगा। तो 30 का स्क्वायर 0.3 प्लस 0.5 ओम हो जाएगा और आयरन लॉस और वो भी माइनस कर दीजिए, 0.3 किलोवाट है तो इसमें 1000 का गुणा कर दीजिए। अब देखिए कितना रहा है, 6 22 3 66, 6000, ये आपका हो गया 6600 आएगा ना, 6600 माइनस 900 इंटू 0.32 है ये, 0.5 माइनस 300, 6600 माइनस 450 माइनस 300, 750 माइनस करो रे बाबा, 5850 आएगा, 5850 what, 600 700 750। C answer is right, C answer is right. Clear है? क्लियर है क्या? बोलो भाई। अरे काय को ईबी निकालना पड़ेगा, काय को ईबी निकालना पड़ेगा, सारे लॉसेस माइनस कर दीजिए बस। क्लियर और नॉट? बोलो भाई। चलिए very good. Next, whose basic principle is that steam is used to drive the turbine fueled by fossil fuels?
ये क्वेश्चन गलत है भाई, ठीक है, ये क्वेश्चन गलत है क्योंकि इसमें कई सारे ऑप्शन है भाई, इसमें कई सारे ऑप्शन है, तो डिस्क्रिपेंसी है, क्वेश्चन गलत है। अगला सवाल, अगला सवाल, कई सारे आंसर हैं, दो ऑप्शन है इसमें। क्वेश्चन हिंदी में भी करो। अरे मेरा टाइपिस्ट जो है वो एक तो इतनी तनख्वाह में इंग्लिश में टाइप करके दे रहा है, यही बहुत बड़ी बात है। कभी कभी बिना एरर के कोई क्वेश्चन दे दे रहा है, यही बहुत बड़ी बात है। और आप कह रहे हो हिंदी में करो, हिंदी में बोल दूंगा तो वो आधा जो है वो आधा सुन के ही मर जाएगा वो। अगला सवाल, following are the advantages of diesel power engines except no standby loss, easier handling fuel, high operating efficiency और लो नॉइस। बताइए, डीजल का एडवांटेज है बाकी सारे इसको छोड़कर, किसको छोड़कर? नॉइस कम नहीं होती है भाई, नॉइस ज़्यादा होती है। एक्सेप्ट नॉइस, नॉइस कम नहीं होती है डीजल में। डीजल पावर इंजन की नॉइस काफ़ी ज़्यादा होती है, डीजल पावर इंजन की नॉइस काफ़ी ज़्यादा होती है। स्टैंड बाई लॉसेज नहीं है कोई ज़्यादा, हायर ऑपरेटिंग इफिशियंसी नहीं है, मतलब ज़्यादा ही है as compare to other thermal power plants. Easier handling fuel है, ये सब सही है, बट लो नॉइस नहीं है, ज़्यादा नॉइस होता है। Okay, so its correct answer is D. Clear हो गया भाई? D answer is right, D answer is right. Next, अगला सवाल, which of the following criteria for selecting the site for tidal power project is incorrect? बताओ, which of the following criteria for selecting the site for tidal power project is incorrect? The storage area should be large, it should be environmentally acceptable, the tidal range should be small and limited, the site should allow the development of the necessary plant for reasonable cost.
Yes correct, C is right. एक बात बताओ, इनकरेक्ट बोला, स्टोरेज एरिया जब ज़्यादा है, स्टोरेज एरिया ज़्यादा है, इन्वायरमेंटली एक्सेप्टेबल है, तो हमारा जो रेंज है वो स्मॉल कैसे हो सकता है? स्मॉल नहीं हो सकता है ना। It can not be small and limited, it should be very large, it should be very large. The site should allow the development of the necessary plant for reasonable cost. ये भी सही है, ये क्राइटेरिया है, बट ये इनकरेक्ट है। ये करेक्ट है, डी करेक्ट है, बी करेक्ट है, ए करेक्ट है, बट सी करेक्ट नहीं है, सी करेक्ट नहीं है। Okay okay, C is the right answer, C is the right answer. Okay, SSC JE के बारे में कुछ बताइए, क्या सुनना चाहते हैं एसएससी जेई के बारे में? एसएससी जेई के बारे में क्या सुनना चाहते हैं बताओ। What does the system show in above figure represents? What does the system shown in above figure? ये सिस्टम क्या शो कर रहा है बताओ भाई, उसको भी पढ़ाइए। प्रभुदेव, मिस्टर विशाल दुबे, इन सब सवालों को करिए सर। ये सब सवाल एसएससी जेई में के लिए भी उतने ही उपयोगी हैं जितने दूसरे एग्जामिनेशन के लिए हैं, ठीक है ना। ये सवाल एग्जाम देखकर नहीं आएगा कि अरे ये पीजीसीआईएल में आया था, अच्छा अच्छा हम पीजीसीआईएल में एक बार आ चुके, अब हम एसएससी जेई में नहीं आएंगे, अले ले ले नहीं नहीं हम एक बार पीजीसीआईएल में आ चुके, अब ऐसा थोड़ी होता है यार। जो सवाल आप देख रहे हो ये सवाल एसएससी जेई में भी आ सकता है। If you are well prepared, अगर आप वेल प्रिपेयर्ड हैं तो आप ये क्वेश्चन कर लेना चाहिए आपको एसएससी जेई के लिए।
Correct answer is C. The two wire DC system without mid point earth. Mid point earth नहीं है इसमें. This is not mid point earth. This is not mid point earth. Not mid point earth. Okay. So two wire DC system without midpoint earth. C answer is right. Without midpoint earth. Okay. Next, what is the function of surge protection device in generator terminal equipment? बताइए भाई। Then very good ना, अगर आप सही सही आंसर दे रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। Means your performance is very good. आपकी परफॉर्मेंस जो है वो बहुत अच्छी है। आगे भी इस तरीके से बेहतर परफॉर्म करते रहिए। क्वेश्चन एग्जामिनेशन देख के नहीं आता, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है। पढ़ाई को बस अपना 100% रखो। अगला क्वेश्चन करो। बाकी सभी लोग किसी दूसरे पर ध्यान ना दें, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन करें, आंसर करें, कमेंट सेक्शन पर ध्यान ना दें। What is the function of surge protection device in generator terminal equipment? Unit protection, metering, synchronizing और लिमिट ट्रांजिएंट वोल्टेज। देखो, पूछा जा रहा है कि सर्ज प्रोटेक्शन डिवाइस जनरेटर के टर्मिनल पर, जनरेटर के तीन टर्मिनल्स हैं R Y B, इस पर surge protection device का जो काम है, जो फंक्शन है वो क्या है? ये नहीं पूछा जा रहा है कि सर्ज प्रोटेक्शन स्कीम जनरेटर पे जो है उसको यूनिट प्रोटेक्शन बोलते हैं या नॉन यूनिट प्रोटेक्शन बोलते हैं, ये नहीं पूछा जा रहा आपसे। तो यूनिट प्रोटेक्शन बोलते हैं बट फंक्शन थोड़ी है ये, सर्ज प्रोटेक्शन डिवाइस का फंक्शन थोड़ी है ये। मीटरिंग भी काम नहीं है, सिंक्रोनाइज करना भी काम नहीं है, सर्ज प्रोटेक्शन डिवाइस का काम सिंक्रोनाइज करना भी नहीं है। सर्ज प्रोटेक्शन का काम है ताकि ट्रांजिएंट वोल्टेज को लिमिट किया जा सके। अचानक से बहुत ज़्यादा ह्यूज वोल्टेज इंड्यूस्ड हो अगर उसके टर्मिनल पर, तो उसको कम किया जा सके, उसको ग्राउंड किया जा सके। ये है उसका मेन फंक्शन, उसका ये मेन काम है। आई बात समझ में?
अच्छा, आप ये कहना चाहते हैं कि मैकेनिकल का कोई क्लास लें। अच्छा, अगर मैं आपसे कहूं कि आप चार्टेड अकाउंटेंट की पढ़ाई कीजिए तो अभी आप कर लेंगे? अभी मैं आपसे कहूं कि आप जो है चार्टेड अकाउंटेंट की पढ़ाई कीजिए तो आप कर लेंगे क्या? देखिए सर, मैकेनिकल की क्लास चलती है, सुन लीजिए, मैं फालतू में ज़्यादा आपको कुछ कहना नहीं चाहता, टाइम वेस्ट होता है। Unacademy SSC JE channel पर विजिट कीजिए, Unacademy SSC JE channel है यूट्यूब पर, ठीक है, वहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग की क्लास चलती है। मैं electrical engineering का एजुकेटर हूँ, ठीक है, वहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग की क्लास चलती है। I am an electrical engineering educator, so I can not take the mechanical engineering classes. Thank you so much. Limit transient voltage is the right answer. Next, अगला सवाल, which of the following is the main drawback of double bus double breaker scheme in substations? बताइए बताइए भाई, करेक्ट आंसर बताइए। Unacademy SSC JE channel पर मैकेनिकल इंजीनियरिंग की क्लास चलती है, यहाँ पर आपको सारा कुछ मिल जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन का आंसर करो। Which of the following is the main drawback of double bus double breaker scheme in substations? Double bus double breaker scheme in substations, इसका करेक्ट आंसर करो। देखो, main drawback, it may lose half the circuit of breaker failure if circuit are not connected to both buses. This arrangement has no flexibility in permitting feeder circuits to be connected to either bus. In double bus breaker scheme, each circuit has only one dedicated breaker. Any breaker cannot be taken out for maintenance separately as in the single bus arrangement. Drawback पूछा है। देखो, हम यहाँ पर पहले हम देखते हैं, पहली बात तो इसका ए ऑप्शन सही है, ठीक है, लेकिन हम ए ऑप्शन के भी कुछ कॉन्सिक्वेंसेस देखते हैं। देखिए, दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि this arrangement has no flexibility in permitting feeder circuit to be connected to either bus. जबकि डबल बस है, दो बसेज हैं और दो ब्रेकर हैं, डबल ब्रेकर है, तो ऑब्वियस सी बात है कि फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होगी हमारे पास। तो इसमें कह रहा है नो फ्लेक्सिबिलिटी, तो ये गलत हो जाता है। और ये ड्रॉबैक नहीं है, ये तो एडवांटेज है, ठीक है ना, ये तो एडवांटेज है। See, this arrangement has flexibility in permitting feeder circuits to be connected to either of the buses. Now third option कह रहा है in double bus breaker scheme each circuit has only one dedicated breaker. ये भी आपका ड्रॉबैक नहीं है, this is also not a drawback. Main drawback, this is not a drawback ना, this is not a drawback. Okay, so C भी आपका यहां पर गलत हो जाएगा। Any breaker can not be taken out. Yes, it can be taken out, it can be taken out. So any breaker can be taken out for maintenance separately as in single bus arrangement. Yes, ये भी गलत है। This is not so not a drawback. So A would be the drawback. वो कह रहा है कि ये हाफ सर्किट को लूज कर देगा ब्रेकर फेल्योर के केस में, अगर सर्किट दोनों ब्रेकर से कनेक्टेड नहीं है तो। मान लीजिए कि एक बस है, ये बस है और एक बस और है, ठीक है। तो अगर एक ब्रेकर को दोनों बसेस से सिंक्रोनाइज किया गया होगा, तो अगर एक ब्रेकर को दोनों बसेस से सिंक्रोनाइज नहीं किया गया होगा तो आपका आधा जो एक बस है वो फेल हो जाएगी, एक सर्किट फेल हो जाएगा अगर दोनों बसेस एक सिंगल ब्रेकर से कनेक्टेड नहीं हुई तो, एक सिंगल ब्रेकर से कनेक्टेड नहीं हुई। आई बात समझ में? तो ये डिसएडवांटेज है, ये कंडीशन है, फिलहाल डिसएडवांटेज भी नहीं है, ये कंडीशन है कि अगर आपने सर्किट को एक साथ कनेक्ट नहीं किया हुआ है तो आधा सर्किट जो है वो लूज हो जाएगा, खत्म हो जाएगा अगर फेल्योर हुआ तो, अगर ब्रेकर फेल्योर हुआ तो। हमें दोनों बसेस को दोनों ब्रेकर से कनेक्ट करना होगा, हमें दोनों बसेस को दोनों ब्रेकर से कनेक्ट करना होगा। आई बात समझ में? So that is what the question is asking. A answer is right. Next, identify the motor which is single phase where the rotor is made of ferromagnetic material and of chrome, cobalt, steel or alnico. Alnico.
Identify the motor which is single phase where the rotor is made of ferromagnetic material. B, hysteresis. Hysteresis motor में जो रोटर होता है वो सॉलिड सिलेंडर रोटर होता है, सॉलिड सिलेंडर होता है, ये सॉलिड सिलेंडर रोटर होता है। तो सॉलिड सिलेंडर रोटर में आपका ये या तो कोबाल्ट से बना होगा, कोबाल्ट स्टील से, या एल्निको से, या क्रोमियम स्टील से। So correct answer is B. Next, ये सिंगल फेज मोटर भी है। अगला question, which of the following motor may be used to supply VARs and improve voltage regulation? Which of the following motor may be used to supply VARs and improve voltage regulations? बताइए। So its correct answer is synchronous motor. Very good. Synchronous motor is used to supply the volt ampere reactives, improve voltage regulations also. It is used to improve the voltage profile. Voltage profile को improve करने के काम आता है, है ना? याद है आपको सिंक्रोनस फेज मॉडिफायर SPM, ये सिंक्रोनस मोटर्स ही होती हैं basically. So its correct answer is synchronous motor. Next question, अगला सवाल है, dash is large switch that interrupts the load and fault current. इनमें से कौन सा बड़ा लार्ज स्विच है जो लोड और फॉल्ट करंट को इंटरप्ट करता है? बताओ। तो सर्किट ब्रेकर जो है वो एक लार्ज स्विच है। Circuit breaker is a large switch that interrupts the load and fault current. A answer is right. Circuit breaker is a large switch. Circuit breaker is a large switch that interrupts the load current and PF.
Sorry PF बोल रहा हूं, fault current. Next, identify the correct property of insulator for overhead lines. Insulator की करेक्ट प्रॉपर्टी क्या है ओवरहेड लाइन के लिए? Dielectric strength must be high, porous होना चाहिए, इंटरनल फ्लॉज होने चाहिए, they should be minimum affected by temperature. Correct property C क्यों नहीं? सर्ज अरेस्टर एक स्विच नहीं, देखो लोड करंट को और फॉल्ट करंट को प्रिवेंट करना है, है ना। Surge arrester huge surge voltage को ग्राउंड करता है, ह्यूज सर्ज वोल्टेज को ग्राउंड करता है। ये लोड करंट या फॉल्ट करंट को नहीं प्रिवेंट कर पाएगा, तो वो सर्ज अरेस्टर है, that is not a large switch, वो ग्राउंड करने के काम आता है। इसका आंसर है dielectric strength must be high. Dielectric strength जो होनी चाहिए वो इसकी हाई होनी चाहिए, यही है करेक्ट प्रॉपर्टी इंसुलेटर की। हाँ, ये भी है कि मिनिमम अफेक्टेड बाय टेम्परेचर होना चाहिए, but dielectric strength would be the more preferable answer. Dielectric strength जो है वो हाई होना मोर प्रेफरेबल आंसर है। So A is the correct answer, A is the correct answer. Next, which of the following is one of the drawback of pumped storage power plant? Pumped storage plant का ड्रॉबैक क्या है इसमें से? पंप्ड स्टोरेज पावर प्लांट का ड्रॉबैक क्या है? पंप्ड स्टोरेज पावर प्लांट का ड्रॉबैक क्या है इसमें से? They are costlier compare to other peaking units, these plants causes pollution in large scale, machine is idle for several hours, it offers low flexibility in operation. One of the drawback, which one of the following is one of the drawback of pumped storage power plant? They are costlier compared to other peaking units. These plants causes pollution in large scale. B option तो कतई नहीं है।
It offers low flexibility in operation, ये भी गलत है, फ्लेक्सिबिलिटी तो ज़्यादा होती है। They are costlier compare to A और सी में से सही लग रहे हैं दोनों ही। Machine is idle for several hours, हाँ यही है, एक मशीन जो है वो सेवरल आवर्स, कई घंटे तक जो है वो आइडल स्टेट में बनी रहती है। So correct answer is C as compare to A. A और सी दोनों सही लग रहे थे, but C is more preferable than A. C is more preferable than A. Okay ji. High initial capital cost भी इसका होता है, ठीक है ना, ये भी मैंने अभी अभी आपको बताया। पंप्ड स्टोरेज पावर प्लांट का ये एक डिसएडवांटेज है कि इनिशियल कैपिटल कॉस्ट इसकी काफ़ी ज़्यादा होती है। और मुझे जहाँ तक लग रहा है कि मशीन जो है वो आइडियल स्टेट में बनी रहती है कई घंटे तक, आइडल स्टेट में। तो सही है, सी ही है, C is the correct answer. Next, which among of the following shape of the bulb is most suitable for wall light and ceiling lights? बताइए। इन्वायरमेंटल इफेक्ट इसका नहीं रहता सर, हाइड्रो पावर प्लांट है ये। बताओ भाई, दीवालों की लाइट के लिए या फिर सीलिंग लाइट के लिए कौन सी शेप का बल्ब जो होता है वो मोस्ट सूटेबल होता है? कौन सी शेप का बल्ब जो होता है वो मोस्ट सूटेबल होता है, बताओ। कौन सी शेप का बल्ब मोस्ट सूटेबल होता है? किसी भी शेप का हो सकता है यार, आजकल आर्बिट्रेरी किसी भी शेप का हो सकता है, आर्बिट्रेरी शेप का हो सकता है। Not a bulged, not a candle, not a blown tubular. It may be of any shape, it may be of tubular construction, it may be of pier like structure भी हो सकता है, जो पुराने देखे थे आपने पियर लाइक स्ट्रक्चर।
आजकल बहुत सारे एलईडी आ गए हैं, तो जब वो कह दे दीवार की लाइट के लिए और सीलिंग लाइट के लिए, तो किसी भी स्ट्रक्चर का हो सकता है, नो इसमें कोई स्पेसिफिक स्ट्रक्चर नहीं है। Permissible minimum ground clearance of 66 kV lines, 66 kV line के लिए मिनिमम परमिसिबल ग्राउंड क्लियरेंस कितना है? 66 kV के लिए मिनिमम परमिसिबल ग्राउंड क्लियरेंस कितना है? So minimum permissible ground clearance है 6.1 metre. A answer is right. Minimum permissible ground clearance है 6.1 metres. So its correct answer is A. Next, अगला, find the current circuit current for the following loads connected in a building if the supply voltages are 230 volt AC. Find the circuit current for the following loads connected in a building if supply voltage is 230 AC. बताइए कौन कहाँ से है भैया, कौन कहाँ से है? घर आना है भैया, बताओ कहाँ से, किसके बारे में पूछ रहे हो? मेरे बारे में पूछ रहे हो? मेरे बारे में पूछ रहे हो? 11.3 एम्पियर आ रहा है भाई। A answer is right, 11.3 ampere.
देखो 4 लैंप है, दो 500 वाट के हैं हर एक, तो एक लैंप का जो रेजिस्टेंस होगा वो आपका 230 इंटू 230 डिवाइडेड बाई 500 इतने के हो जाएंगे। आ जाते हैं औकात पे अपनी। 230 इंटू 230 डिवाइडेड बाई 500, 105.8 का एक रेजिस्टेंस है। तो जो करंट ड्रॉ करेगा वो 230 डिवाइडेड बाई 105.8 का करंट ड्रॉ करेगा, यानी कि ये ध्यान देना कि ये बराबर नहीं है, ये रेजिस्टेंस है, ठीक है ना। This is the resistance of first case, 105.8 ohm। ये करंट हो गया, करंट कितना हो गया 230 डिवाइडेड बाई 105.8, 2.17 एम्पियर। अब 2.17 एम्पियर का एक करंट है, तो यानी कि 4 बल्ब ले रहे हैं, तो पहले केस में जो तो करंट आएगी वो आएगी आपकी 4 multiply by 2.17 multiply by 4, that is 8.69, 8.69 ampere. Now in the second case the resistance is 230 into 230 divided by 100. So 23 into 23 कितना हुआ 529, तो ये हो गया 529. Now the current taken by the one unit is 230 by 529. Now in the second case the current is I2 is 4 multiply by 230 by 529. You will get 0.434 multiply by 4, 1.736, 1.736. Now in the third case the resistance is 230 का square divided by 200. Current आ जाएगा somewhere around third case में 230 divided by the resistance R3 and you will get कितना आ जाएगा 0.869, 0.869। तो ये टोटल करंट यहां पर जोड़ दो, 8.69 प्लस 1.736 प्लस 0.869, कितना आ रहा है जोड़ने पे, प्लस 8.69 प्लस 1.736, 11.3 एम्पियर। यही आपका टोटल करंट हो जाएगा। क्लियर है भाई? ओके, क्लियर और नॉट? आ गया समझ में?
Clear? Got it और not? Next, what should be the clearance above the ground at the lowest conductor across a street for higher voltages? Same question दो बार पूछ लिया क्या? लग रहा है मुझे सेम क्वेश्चन दो बार पूछ लिया एक ही पेपर में। What should be the clearance above ground at the lowest conductor across a street for higher voltages? कैसे भी कर लो सर, कैसे भी कर लो। मैं एक जनरल प्रोसेस बताया हूं कि आपको अगर अलग अलग यूनिट दे रखी होती तो आप अलग अलग यूनिट पर अलग अलग वोल्टेजेस पर ऐसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना। बात समझिए, ये एक जनरलाइज्ड प्रोसेस है। सपोज करो कि यहाँ पर वोल्टेज कुछ और दे रखा होता, इसका वोल्टेज कुछ और दे रखा होता, इसका वोल्टेज कुछ और दे रखा होता, तब आप अलग अलग रेजिस्टेंस कैलकुलेट करते, फिर आप जो करंट ड्रॉ कर रहा है सप्लाई से वो कैलकुलेट करते, तो आप इस तरीके से कैलकुलेट करते। जनरलाइज्ड प्रोसेस है। बाकी अगर हम यहाँ पर देखें तो सिंपल हम यहाँ पर टोटल पावर लेंगे तो ये 2000 पावर हो गई इसकी, प्लस 400 वाट पावर हो गई बल्ब की, प्लस 200 वाट हो गई इसकी, 2600 वाट हो गई टोटल पावर कंज्यूम्ड। P बराबर VI करो, 2600 डिवाइडेड बाई 230 करो, आपका यहाँ से करंट डायरेक्ट आ जाएगा 11.3 एम्पियर। लेकिन अगर अलग अलग वोल्टेज रेटिंग होती तब कैसे करते? अलग अलग वोल्टेज रेटिंग होती तब आप इस तरीके से करते जैसा कि मैंने अभी अभी आपको बताया है। Okay, clear? सो 11.3 एम्पियर ऐसे भी आ जाएगा। नेक्स्ट, अगला question, what should be the clearance above ground at the lowest conductor across a street for higher voltages? 6.1 metre. यही है सेम, लोएस्ट कंडक्टर की हाइट पूछी है। लोएस्ट कंडक्टर की हाइट ही आपकी अर्थ से 6.1 मीटर की होनी चाहिए, 6.1 मीटर की होनी चाहिए। So its correct answer is C. Okay, चलिए next, which among the following types of bulbs are used for ceiling lights and wall lights? बताइए दीवारों में किस प्रकार के बल्ब का इस्तेमाल करेंगे? दीवारों में और सीलिंग लाइट्स में किस प्रकार का बल्ब इस्तेमाल करेंगे? तो करेक्ट इस्तेमाल करेंगे मरकरी वेपर। जो बल्ब इस्तेमाल करेंगे वो मरकरी वेपर प्रकार का होना चाहिए। So A answer is right, mercury vapour lamp.
चलो भाई, तो ये थे आपके आज के कुछ सवाल। I hope so कि सेशन आपको पसंद आया होगा, ठीक है। So thank you so much and कल dfccil का पेपर दीजिएगा बेहतरीन तरीके से। कल कुछ हम एनालिसिस कर सकते हैं अगर पेपर में कुछ क्वेश्चंस आपने मुझे बताए कि कैसे पेपर में आए हैं questions, so we will do the analysis also. हम एनालिसिस भी करेंगे कल के पेपर में, अगर आप लोगों ने क्वेश्चन मुझे दिए, कुछ क्वेश्चंस अगर मुझे मिले तो। सो कल के पेपर के लिए बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से आप सभी लोगों को। अच्छे से पेपर दीजिएगा। जो लोग पेपर नहीं दे रहे हैं, जो लोग तैयारी में अभी अभी एंटर हुए हैं, वो लोग सब्सक्रिप्शन परचेज कर सकते हैं यूजिंग the code ASHISH10। Okay, इस कोड का इस्तेमाल कीजिएगा। देखिए, आपकी वैकेंसीज हैं कुछ 40 या 50 और आप लाइव हैं कुछ 40 या 50, ठीक है। जितने लोगों का कल पेपर है, जितने लोगों का कल पेपर है, उन सभी लोगों में जितने लोग लाइव हैं, हो सकता है इनमें से ही कई सारे लोग सिलेक्ट हो जाएं। बस it depends on you, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप किस तरीके से अपना बेस्ट परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो होकर आइए, अपना बेस्ट देकर आइए, 200% 300% देकर आइए, ओके, एंड सिलेक्शन ले लीजिए dfccil के पेपर में। dfccil executive की पोस्ट पर सिलेक्शन लेना है पहले, भले हमें ज्वाइन करना है या नहीं करना है वो बात की बात है, ठीक है। लेकिन basic electrical, electrical machine, measurement, analogue electronics, digital electronics, material control system, इन सब्जेक्ट्स के क्वेश्चंस को फोड़ कर रख देना है, अच्छे तरीके से अटेम्प्ट करना है, ठीक है। बस कोड इस्तेमाल कीजिए अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो ASHISH10। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और Subscribe कर दीजिएगा चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। ओके, क्लियर है? चलिए, thank you so much, bye bye, God bless you all and best of luck from my side. Do your best and give your best.